Hello everyone, good morning, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel wifistudy live channel पे दोस्तों, और मैं आपका जीएस एजुकेटर रोहित कुमार। दोस्तों आज फिर से हम लोग जुड़े हैं लेक्चर नंबर सात में, जहां आप देख रहे हो एसपीएल यानी science premier league T20 यानी बीस क्वेश्चन। सबसे पहले बताइए मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? I am audible? आप मुझे देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो? यस और नो? और कैसे हो आप लोग? अच्छे होंगे, शानदार जबरदस्त होंगे, है ना? क्योंकि देखो भाई, अगर हमारे पास कुछ है, कुछ हमारे पास इन द सेंस कि अगर बैकएंड में कुछ है, हमारे बाप दादा ने कुछ कर रखा है, तो भाई हमारे पास पढ़ने के अलावा बहुत सारा काम है। और अगर बैकएंड में हम हमारे बाप दादा ने कुछ ना किया मेरे भाई, तो आपके पास पढ़ने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। पढ़ने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, पढ़ना पड़ेगा। बेहतर जिंदगी के लिए, बेहतर जीवन जीने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना? मैं आपके पास साथ बिल्कुल जुड़ा हूं। सोचो सुबह मेरी क्लास थी रात में बारह से दो, अब दो बजे फिर यहां ऑफिस से घर जाकर सोना, ऐसा तो नहीं तुरंत नींद आता है। और फिर सुबह तैयार होके आपके पास बिल्कुल तरोताजा, है ना, गुलाब की तरह बिल्कुल खिले खिले दिख रहे हैं ना, तो पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, है ना। दोस्तों आने वाले समय में तेईस अप्रैल को शाम को सात बजे यानी कमिंग संडे को बहुत बड़ा सरप्राइज है आपके लिए। दोस्तों सरप्राइज क्या है? ये सरप्राइज है स्टेट एग्जाम के लिए। जितने भी स्टेट एस्पायरेंट हैं, स्टेट एस्पायरेंट यानी जो राज्य स्तरीय परीक्षा की तैयारी करते हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, बिहार हो, झारखंड हो, हरियाणा हो, दिल्ली हो, उनके लिए खुशखबरी है, है ना। जुड़िएगा जरूर, ठीक है। चलिए सवाल नंबर वन दोस्तों आपके सामने, ज्यादा समय ना लें कि कंप्यूटर हार्ड डिस्क पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में किस वेब ब्राउजर द्वारा पेश किया गया था दोस्तों? <clears throat> कंप्यूटर हार्ड डिस्क को पहली बार नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में वेब ब्राउजर द्वारा पेश किया गया था। वो वेब ब्राउजर कौन था? Dell, Apple, Microsoft, IBM. Question number एक। चलिए तो दोस्तों कंप्यूटर हार्ड डिस्क को पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में किसने पेश किया था? क्या निकल कर आएगा जवाब? तो मेरे भाई <clears throat> कंप्यूटर हार्ड डिस्क की बात करें, आईबीएम। आईबीएम ने उन्नीस सौ छप्पन में कंप्यूटर हार्ड डिस्क को पहली बार नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में वेब ब्राउजर द्वारा पेश किया गया था। वो कौन था? आईबीएम था। कौन है दोस्तों? आईबीएम है। पवन जी आईएमपी लिखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। आईबीएम बहुत बढ़िया है ना, आईबीएम दोस्तों। आइए दूसरा, कौन एक सिंथेटिक रबर है दोस्तों? Which of the following is a synthetic rubber? Leoprene, Monooprene, neoprene, isoprene. Question number दो। चलिए अरविंद कृष्णा, क्या बात है, मतलब साथ में करंट बता दिए, बहुत बढ़िया।
तो which of the following is a synthetic rubber दोस्तों? कौन एक सिंथेटिक रबर है? लियोप्रीन, मोनोप्रीन, नियोप्रीन, आइसोप्रीन। तो दोस्तों सिंथेटिक रबर की बात की जाए तो वो नियोप्रीन है मेरे भाई। कौन है? नियोप्रीन है। Good morning, good morning Bhavna ji, आज सुबह वाली क्लास ना आई थी क्या साढ़े आठ बजे? तो दोस्तों कौन एक सिंथेटिक रबर है बच्चे? नियोप्रीन एक सिंथेटिक रबर है, नियोप्रीन एक सिंथेटिक रबर है दोस्तों, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट की बात करें। नियोप्रीन को हम क्या क्या कहते हैं? नियोप्रीन को पॉलीक्लोरोप्रीन कहते हैं या क्लोरोप्रीन कहते हैं। क्लोरोप्रीन के पॉलीमराइजेशन एकल अणुओं को विशाल बहु इकाई अणुओं में से द्वारा निर्मित करके सिंथेटिक रबर बनाया जाता है, है ना, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। जलीय जीवों के लिए जो भोजन का स्रोत है, सोर्सेस है, क्या होगा दोस्तों? For the aquatic animals organisms the source of food, phytoplankton, seaweed, aquaplankton या जूप्लांक्टन। क्वेश्चन नंबर तीन। चलिए निशांत भी जुड़े हुए हमारे साथ। Good morning Harendra, good morning. तो बच्चों जो जलीय जीव है ना वो फाइटोप्लांक्टन है। अच्छा एक चीज बताइएगा कि हम समुद्र से आयोडीन प्राप्त करते हैं क्यों? समुद्र से या समुद्र के जल से आयोडीन प्राप्त करते हैं, आयोडीन प्राप्त करते हैं क्यों करते हैं? वाई बताइए। इसी में से सवाल बन जाएगा कि दोस्तों समुद्र से या समुद्र के जल से हम आयोडीन प्राप्त क्यों करते हैं? क्या होगा जवाब इसका? Nisha ji good morning, good morning. ये सवाल का जवाब दो कि समुद्र से आयोडीन प्राप्त करते हैं वाई? फाइटोप्लांक्टन, समुद्री खरपतवार, एक्वाप्लांक्टन या जूप्लांक्टन, क्या होगा? चलिए स्वीटी जी का जवाब आ गया सीवीड, क्योंकि दोस्तों समुद्री खरपतवार के कारण हम आयोडीन प्राप्त करते हैं, याद रखिएगा। ऐसा नहीं है, एसएससी एक बार ऑप्शन दिया था कि समुद्र में नमक का भंडार है, तो ये मत करियो कि समुद्र में नमक का भंडार है, सो क्या होगा? सीवीड के कारण option number B is correct, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट। दोस्तों फाइटोप्लांक्टन समुद्री सूक्ष्म समुद्री शैवाल है ये, और फाइटोप्लांक्टन कई जलीय खाद्य जालों का आधार है, जिसमें वेल, झींगा, घोंघे, जेलीफिश सब भोजन प्राप्त करते हैं, याद रखिएगा। ओके आ जाइए नेक्स्ट। ऐसा कौन सा जानवर है दोस्तों जो अपने पूरे जीवन में कभी पानी नहीं पीता है? Which animals never drinks water in in its entire life. पढ़ा चुके हैं, ये पढ़ाया है मैंने तीन चार दिन पहले ही शायद।
तो दोस्तों क्या होगा? सर रैट तो है लेकिन कंगारू रैट है, रैट मत लगाइयो, कंगारू रैट। अरे रैट लगा रही है, चूहा पानी नहीं पीता है? बिल्कुल पीता है चूहा। आज अपने अपने घरों में जाना और देखना अपने किचन में कहीं ना कहीं चूहा होगा, और सीसीटीवी कैमरा लगा देना, सारा रिकॉर्ड हो जाएगा, देखना चूहा कैसे पानी पीता है। जो नहीं पीता है that is called kangaroo rat. अरे बिल्कुल ऐसे ही आकृति होता है चूहे की तरह ही, इसकी आकृति भी वैसे ही होती है। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। यदि किसी स्थान का तापमान अचानक बढ़ जाएगा तो दोस्तों रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगा? इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा, रिमेन्स कांस्टेंट करेगा या उतार चढ़ाव होगा? क्वेश्चन नंबर पांच। चलिए तो दोस्तों यदि किसी स्थान का तापमान अचानक बढ़ेगा तो सापेक्षिक आर्द्रता क्या होगा? घटेगा, ह्यूमिडिटी घटेगा ना। गर्मी की देख लो ना, गर्मी में अभी टेम्परेचर बढ़ा दो, बढ़ रहा है टेम्परेचर, तो जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो ह्यूमिडिटी क्या होगा? घटेगा, होंठ सूखेंगे, पानी पीने का मन करेगा, बहुत ज्यादा पसीना निकलेगा। अभी गर्मी के दिनों में एग्जाम्पल है, और मैं आपको बता ही चुका हूं कि होंठ में पसीना क्यों निकलता है, है ना। होंठ से पसीना क्यों निकलता है? क्योंकि जो स्वेट ग्लैंड है, पसीना ग्रंथि नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। ठीक है दोस्तों, जीवन के भौतिक चरण को क्या कहते हैं दोस्तों? What is the physical phase of life called? Protoplasm, cytoplasm, organelles, none of the above. Question number six. चलिए बताइए, जीवन के भौतिक चरण को क्या कहते हैं? जीवन के भौतिक चरण को क्या कहा जाता है दोस्तों? यह प्रोटोप्लाज्म है। क्या कहेंगे? प्रोटोप्लाज्म कहेंगे जीवन के भौतिक चरण को दोस्तों। क्या कहेंगे? प्रोटोप्लाज्म, है ना। तो प्रोटोप्लाज्म जीवन का भौतिक चरण है दोस्तों। अब प्रोटोप्लाज्म क्या क्या होगा? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बने सभी प्रोटोप्लाज्म सभी के लिए आधार बनाते हैं। ठीक है, और जीवन के लिए जितने भी आवश्यक हैं, CO2, पानी, नाइट्रोजन, उसका कंपोनेंट है, घटक भी है। ठीक है, आ जाओ next. The largest human cell, सबसे बड़ी मानव कोशिका, तंत्रिका कोशिका, अंडाणु, एक शुतुरमुर्ग का अंडा, शुक्राणु। क्वेश्चन नंबर सात।
जितने भी लोग साढ़े आठ बजे वाली क्लास नहीं किए हैं तो अभी कर लेना जाके। प्लैनेट पढ़ाया था मैंने आज और सैटेलाइट, ओके। और आज 1:30 पीएम पे दोस्तों हम ब्रेन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ब्रेन, मस्तिष्क, ठीक है। तो दोस्तों सबसे बड़ी जीवित मानव कोशिका अंडाणु है और स्पर्म सबसे छोटी, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट, और नर्व सेल लॉन्गेस्ट, लंबी, ठीक है। और ये सबसे बड़ा, ओवरऑल सबसे बड़ा, लार्जेस्ट, ठीक है। तो दिमाग में सेट रखना, चार सवाल निकल कर आ गए यहां। और सर रात की क्लास का PDF, हाँ निशा जी मैं भेज दूंगा अभी क्लास के बाद, ठीक है, इस क्लास के बाद PDF सेंड कर दूंगा रात वाली। शरीर में उन कोशिकाओं का क्या नाम है जो बैक्टीरिया जैसे विदेशी कणों को अपनी चपेट में ले लेती है? क्वेश्चन नंबर आठ। चलिए, what is the name of the cells in the body that engulf foreign particles like bacteria? Question number आठ। निशा ने पूरी रात क्लास करी है बारह से दो, शिशिर भी पूरी रात क्लास किए हैं और सुबह भी था, है ना। तो दोस्तों ये क्या होगा सर? फैगोसाइट्स है, फैगोसाइट्स। पांच बजे वाली बिल्कुल नितेश डाल देंगे अभी। एक्चुअली ना क्लास के बाद दिमाग से उतर जाता है, मैं भी शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों फैगोसाइट्स है, याद रखियो, ठीक है। मानव में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? Question number nine. There are dash number of muscles in human. मानव में मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है? छह सौ अड़तीस, छह सौ सैंतीस, छह सौ उनतालीस, छह सौ चालीस। क्वेश्चन नंबर नाइन। तो मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या छह सौ उनतालीस है दोस्तों। कितने हैं? छह सौ उनतालीस है। सोचो कि हमारे शरीर में दो सौ छह हड्डी है, छह सौ उनतालीस मांसपेशी हैं, बताओ, है ना। मजेदार फैक्ट है यार ये भी। हमारे पूरे बॉडी पार्ट में छह सौ उनतालीस मांसपेशी हैं। मानव के श्वेत रक्त कण का जीवन काल लगभग कितने समय का होता है? यह सवाल देखिएगा क्या होगा। What is the life span of a human human white blood cell? Question number दस।
क्या होगा? 22 दिन से कम, 13 से 20 दिन के बीच, 22 से 23 महीने, 4 महीने से अधिक। क्वेश्चन नंबर 10। नहीं ना, 4 महीने से अधिक गड़बड़ा जाएगा। 13 से 20 दिन, ऐसे तो 2 से 3 दिन के बीच होता है दोस्तों, लेकिन डब्ल्यूबीसी में 5 कंटेंट कहें हम तो एवरेज 13 से 20 दिन है, एवरेज 13 से 20 दिन है, है ना, एवरेज 13 से 20 दिन है, याद रखिएगा, ठीक है। और आरबीसी, आरबीसी 20 से 120 दिन, आरबीसी 20 से 120 दिन, तो हम कह सकते हैं आरबीसी का 4 महीना, है ना दोस्तों। डब्ल्यूबीसी का जीवन काल 13 से 20 दिन, आरबीसी का 20 से 120 दिन, और मानव शरीर के तिल्ली क्षेत्र में स्प्लीन में लौह तत्व को पुनः चक्रित करने के लिए नष्ट हो जाता है दोस्तों। और प्लेटलेट्स का 3 से 7 दिन, ठीक है। तो प्लेटलेट्स का जीवन काल दोस्तों 7 दिन, 3 से 7 दिन। और डब्ल्यूबीसी मुख्य रूप से शरीर को बीमारियों से बचाने के लिए जिम्मेदार होते हैं दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। आपको याद होगा डब्ल्यूबीसी की बात करें तो डब्ल्यूबीसी दोस्तों 5 प्रकार होता है, monocytes, lymphocytes, neutrophil, basophil, eosinophil. इसे याद रखिएगा, ये पूछा जाएगा कि मोनोसाइट्स का काम क्या है, लिम्फोसाइट्स का काम क्या है, न्यूट्रोफिल का काम क्या है, बेसोफिल का काम क्या है, एस्नोफिल का काम क्या है, ये आपके सामने, ठीक है, ओके। आ जाओ नेक्स्ट। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज दोस्तों मोनाजाइट रेत में पाया जाता है? Which one of the following minerals is found in monazite sand? Potassium, uranium, thorium, sodium. Question number 11। चलिए आसान सवाल है ये, है ना। तो दोस्तों थोरियम, और सबसे ज्यादा भारत में कहां? केरल में। इसके बाद दोस्तों कहां? राजस्थान में। इसके बाद राजस्थान में, है ना, इसके बाद राजस्थान में। और यूरेनियम का दोस्तों आपको याद होगा कहां पाया जाता है यूरेनियम? ऑस्ट्रेलिया में। और भारत में कहां? आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा, ठीक है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा, याद रखियो। कौन मतदाता स्याही का मुख्य यौगिक है दोस्तों? Which of the following is the main compound of voter ink? Silver nitrate, ammonium chloride, silver chloride, ammonium nitrate. Question number 12। चलिए कैसे टूट गया? दांत से चबा रहे थे क्या? तो दोस्तों मतदाता स्याही की बात करें, सिल्वर नाइट्रेट। जब आप जाते होगे वोट देने के लिए तो आपके अंग, नख, जो अंग, नाखून है ना, उस पर मेहंदी लगाया जाता है, वही मेहंदी है सिल्वर नाइट्रेट। क्या ये सिल्वर नाइट्रेट है? क्या है दोस्तों? सिल्वर नाइट्रेट है, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा जरा बताइएगा, कृत्रिम बारिश में क्या यूज करते हैं? आर्टिफिशियल रेन में, कृत्रिम बारिश में क्या यूज होता है? कृत्रिम बारिश में क्या यूज होता है जरा बताइएगा। Silver chloride, option number C है ना, सिल्वर सही यही है। क्लोराइड के जगह पे क्या हो जाएगा? Iodide, silver iodide, silver iodide है ना, ठीक है, याद रखना, सिल्वर आयोडाइड आर्टिफिशियल रेन, कृत्रिम वर्षा, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला सबसे भारी तत्व दोस्तों, the heaviest natural naturally occurring element, mercury, polonium, polo, polonium, thorium, uranium, question number तेरह। चलो <clears throat> तो प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे भारी तत्व दोस्तों क्या होगा? यूरेनियम। देख लो, अरे नेचुरली पूछ रहा, प्राकृतिक रूप से पूछ रहा, पोलोनियम प्राकृतिक नहीं है। क्या पूछा आपसे? नेचुरली, ठीक है, प्राकृतिक रूप से पूछा दोस्तों यूरेनियम। तो खोजा गया सबसे भारी तत्व की बात करें तो यूनिनोक्टियम है, जिसका परमाणु क्रमांक 118 है, लेकिन यह मानव निर्मित है। और प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला सबसे भारी तत्व यूरेनियम दोस्तों, जिसका परमाणु क्रमांक बानवे है, 92, और भार 248 ग्राम है, ठीक है। नेक्स्ट, मानव शरीर में पसलियों की संख्या कितनी है दोस्तों? The number of ribs in human body, तेईस, चौबीस, पच्चीस, बाईस, क्वेश्चन नंबर चौदह। The number of ribs in a human body क्या होगा? चलो, तो मानव शरीर में पसलियों की संख्या 24 होती है। पेयर की बात करें तो 12 जोड़ी। कितने पेयर? 12 पेयर।
है ना। कितने पेयर? क्योंकि एक राइट और लेफ्ट, ये वाले पोर्शन देखो, ये वाली पोर्शन ना, ये पसली है, ये ये पसली, ये वाली देख रहे हो, ये वाली पसली है ना। आप भी छू के अपना अनुभव कर सकते हो दोस्तों। जियोलाइट क्या है दोस्तों? What is zeolite? Hydrated aluminosilicate, hydrated calcium sulphate या डिहाइड्रेटेड एल्यूमिनोसिलिकेट या dehydrated calcium sulphate. Question number 15। हाँ जी, बीच में स्टैर्नम होता है, ये वाली जो बीच में जोड़े रखता है, जो जोड़े रखता है। तो दोस्तों जियोलाइट की बात करें तो हाइड्रेटेड एल्यूमिनोसिलिकेट ये जियोलाइट है, ऑप्शन नंबर ए है ना, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, याद रखिएगा। The product nine nitroanthracene, nine nitroanthracene की क्रिया द्वारा एंथ्रेसिन से प्राप्त किया जाता है। तो कैसे? नाइट्रिक एसिड और एसिटिक एनहाइड्राइड, नाइट्रिक एसिड और एथिल अल्कोहल, नाइट्रिक एसिड और एसिटिक एसिड या नाइट्रिक एसिड अधिक मात्रा में। क्वेश्चन नंबर 16। चलिए तो दोस्तों क्या होगा? ये होगा option number A, nitric acid और acetic anhydride, option number A, option number A is correct, ठीक है। शरीर में रक्त शर्करा का सामान्य मान कितना होता है दोस्तों? ये पढ़ाए हैं, what is the normal value of blood sugar in the body, जब हम ब्लड पढ़ रहे थे तब पढ़ाया था, ठीक है। बताइए कहां कहां से क्वेश्चन? ऋषभ मैंने क्या कहा, जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब आपके rrb जेई हैं, rrb जेई के सवाल हैं, rrb जेई ग्रुप डी सब railway के सवाल हैं। ऐसे सवाल railway ही पूछता है मेरे दोस्त। तो दोस्तों शरीर में रक्त शर्करा का सामान्य मान की बात करें 80 से 120 मिलीग्राम प्रत्येक 100 मिलीलीटर रक्त, है ना। Option number A is correct, option number A is correct, याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों मिश्र धातु क्या है? Harder than the pure metal, harder than the impure metal, softer than the pure metal, softer than the impure metal. Question number 18। गलत नहीं होगा, पढ़ोगे नहीं तो। सुबह साढ़े आठ बजे क्लास थी, आए ही नहीं, रात में 12 से 2 पढ़ाए, आए ही नहीं।
तो मिश्र धातु दोस्तों क्या होता है सर? शुद्ध धातु की तुलना में कठोर है। क्यों? क्योंकि एक मेटल है और फिर एक नॉन मेटल होगा या जो भी हो। Option number A is correct. जैसे जर्मन सिल्वर, जैसे जर्मन सिल्वर, ये क्या है? एक मिश्र धातु है। ये क्या है? मिश्र धातु है, है ना। बारह से दो कब हुई? रात में, कहा नहीं था कल तो दिन भर कह रहे हैं आपसे। निशा जी थी, शिशिर था, शुभम था, है ना। नेक्स्ट, स्टोरेज बैटरियों में किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? What is used in storage batteries? Copper, tin, lead, zinc. Question number 19। Ashish good morning, good morning दोस्तों, गुड मॉर्निंग। निशा ने तो पूरा पूरी क्लास करी है, शिशिर ने भी पूरा क्लास करा है, तीन चार बच्चे का नाम जो याद है दिमाग में। तो लीड दोस्तों क्या होता है दोस्तों? लीड, सीसा, है ना। लेड स्टोरेज बैटरियों के निर्माण में दोस्तों इसका उपयोग गोला बारूद और जो सोल्डर मिलाप घटक के रूप में करते हैं, याद रखिएगा। आगे नेक्स्ट, वह वैज्ञानिक कौन था जिसने इस तथ्य की खोज की कि ग्रह प्रणाली के केंद्र में सूर्य है ना कि पृथ्वी? क्वेश्चन नंबर 20। और याद रखिएगा 1:30 पीएम पे आज, देखो फिर से बता दे रहे हैं, मत बोलना कि सर नहीं बताते हो, ब्रेन है, मस्तिष्क, ठीक है, क्या है? ब्रेन है, मस्तिष्क है, तो जुड़ना जरूर। ओके, 1:30 पीएम पे और 5 पीएम पे फिर से आज 40 क्वेश्चन का जलवा चलेगा। तो जिनका पेपर एमटीएस है, जितना आप प्रैक्टिस कर सकते हो उतना बेटर है आपके लिए। बाकी बार railway का पेपर देख ही रहे हो दोस्तों। तो कौन होगा? ये कॉपरनिकस है दोस्तों। केपलर थ्योरी, केपलर ने क्या कहा था कि भाई जो प्लैनेट जितना दूर होगा सूर्य से <clears throat> उस, उसकी स्पीड उतना कम होगी, उसकी स्पीड उतनी कम होगी, है ना। केपलर थ्योरी है, कॉपरनिकस ने कहा था दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण के उद्देश्य से पत्तियों के छोटे छिद्रों के माध्यम से गैसीय विनिमय होता है। ये छिद्र क्या है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 21 बताओ दोस्तों। वो स्टोमाटा है। आप पत्ती को देखना, है ना, आप पत्ती को देखना दोस्तों, ऐसे पत्तियां हैं यहाँ हल्की सी छिद्र रहेंगी, ऐसे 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 करके, ऐसे ऐसे करके छिद्र रहेंगी, है ना। ये स्टोमाटा बोलते हैं उसे। क्या बोलते हैं? स्टोमाटा बोलते हैं। आशीष कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देख लेना, आज क्लास अच्छी थी, ठीक है। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण कब होगा दोस्तों? Day night, day night, none of this, question number 22। हाँ वो सांस लेता बच्चे, कैसे देखें पति को? तो स्वीटी जी आप मैसेज करिएगा टेलीग्राम में, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है दोस्तों। प्रकाश, अरे देखो सीधा सा सवाल पूछा आपसे कि प्रकाश संश्लेषण के लिए भाई सूरज जरूरी है, वाटर जरूरी है, CO2 जरूरी है, क्योंकि ऑक्सीजन तो इसको वाटर से मिल जाएगा, है ना, ऑक्सीजन तो मिल जाएगा, तो भाई दिन में होगा। सीधा सा सवाल था, सोचना नहीं था, ठीक है। Next, who was the father of the binomial nomenclature of organisms? जीवों के द्विपद नामकरण के जनक कौन थे? Mendel, Linnaeus, Lamarck, Darwin. Question number 23 दोस्तों। चलिए फिर से बता दे, जरा लिख दो कि आज 1:30 बजे क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, तब जानेंगे, आपको याद रहेगा क्या पढ़ने वाले, जरा लिख दो, मैं भी लिख दे रहा हूं। तो दोस्तों जीवों के द्विपद नामकरण की बात करें, कैरोलस लीनियस। भाई देखो जिसके पास ब्रेन है, जिसके पास ब्रेन यानी पुरुषों का ब्रेन की बात करें तो 1300 से 1400 ग्राम होता है और महिलाओं का कम होता है। क्या भार, वजन, गलती मत समझना, महिलाएं बहुत आगे है मेरे भाई, ठीक है, 100 ग्राम कम होता है, जुड़ी जगह जरूर। ओके, कैरोलस लीनियस। मानव शरीर में ग्लूकोज का संचय कहां होता है? Glucose is stored in the human body as starch, glycogen, fructose, maltose. Question number 24। हाँ निशांत, आज नेशनल सिविल सर्विस डे भी शॉर्ट किया एक, आपको मिल जाएगा शॉर्ट कुछ देर में दोस्तों।
तो दोस्तों ग्लूकोज स्टोर होता है किस रूप में? ग्लाइकोजन के रूप में। अच्छा, कहां स्टोर होगा? लीवर में। कहां पे? लीवर में। ठीक है, कहां पे स्टोर होगा? लीवर में होगा, याद रखियो। नेक्स्ट, ऑटो हैन किस आविष्कार के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? परमाणु बम, टेलीविजन, एक्सरे, खान की सुरक्षा लैंप। क्वेश्चन नंबर 25। चलिए, for which invention is Otto Hahn famous? क्या होगा बताओ? अरे आसान सवाल था मेरे भाई, क्या ये? Sir atom bomb, television, jail bed, jail bed दोस्तों, है ना, एक्सरे आपको याद होगा रॉन्टगन, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताना है कि खान की सुरक्षा लैंप पे सोडियम यूज करते हैं, सोडियम गैस यूज करते हैं दोस्तों, तो सोडियम की खोज किसने की है? सोडियम की खोज किसने की? ये आपके लिए होमवर्क है, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। सोडियम की खोज किसने की है? ये सेफ्टी लैंप नहीं है जो आप हम्फ्री डेवी लगा रहे हो, ये दूसरा है, सेफ्टी लैंप नहीं है ये, ठीक है, याद रखना। सोडियम गैस यूज करते हैं, तो सोडियम की खोज किसने की, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दोस्तों ये था आज का सेशन, ठीक है। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना अगर पहली बार आए हैं दोस्तों। फिर से बता दें आज की क्लास का शेड्यूल क्या है दोस्तों, आप गड़बड़ करते हो आज से। ये देखो करंट अफेयर्स सात पचास वोकैब और आठ बजे एडिटोरियल, ये याद रखिएगा। और railway की दोस्तों आप शुरुआत साढ़े आठ बजे करते हो हमारे साथ, जो हम ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं, नौ बजे मैथ, दस बजे रीजनिंग और फिर अभी आप जुड़े हो साढ़े दस बजे जनरल science में। दोस्तों ग्यारह बजे से शुरुआत हो जाएगा क्या, एमटीएस का, और मेरी क्लास science की होगी जो आज ब्रेन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ब्रेन पढ़ेंगे, याद रखियो, ठीक है। और दोस्तों फिर आप ये जान लो कि 24 तारीख यानी मंडे से बैंक की क्लास शुरू हो जाएगी, आईबीपीएस, पीओ क्लर्क और एलआईसी एडीओ का मैराथन चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों शाम में जो साढ़े पांच बजे होता है, मेरी क्लास पांच बजे होती है और ये मैराथन चल रहा है, तो याद रखिएगा पंद्रह दिन पचहत्तर मॉक टेस्ट हम लोग देखने वाले हैं पांच से आठ में। सीजीएल का टाइम वही है दोस्तों, है ना, ये आप देख सकते हो दो घंटे दो मैराथन मैंने कर लिया। फिर मेरी क्लास लगेगी रात में मंडे को, ठीक है, रात वाली क्लास वीक में दो दिन, तो पंद्रह दिन पचहत्तर मॉक, <clears throat> शाम को पांच बजे जुड़िएगा जरूर, ठीक है। तो मिल जुड़ते हैं वन थर्टी पीएम पे, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें, खुश रहें, मस्त रहें, जहां रहें जबरदस्त रहें, ठीक है। थैंक यू, शुक्रिया दोस्तों।